हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों बात कर रहे हैं सीरियल ghum hai kisikeypyarmain के आने वाले एपिसोड के बारे में, क्योंकि जो आने वाला एपिसोड है इसको लेकर अब कई सारे सवाल लोगों के मन में है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ा जो सवाल है वो निकल कर आ रहा है यहाँ पर कि आखिरकार सई और विराट की जोड़ी टूट कर यहाँ पर क्या सई को कोई नया जीवन साथी यहाँ पर मिलने वाला है, और जिस तरीके से विराट ने यहाँ पर पत्रलेखा का हाथ थाम लिया है, क्या यहाँ पर उन दोनों की जोड़ी बनकर सीरियल आगे बढ़ने वाला है। अब दोस्तों यहाँ पर वैसे तो ये सवाल सीरियल के स्टार्टिंग से चलता आया है, लेकिन स्टार्टिंग तो दूर की बात है, इन दिनों एक लिंक जो है यानी कि कल ही के दिन से एक लिंक जो है वो काफी ज्यादा शेयर हो रहा है, एक वेब पोर्टल का लिंक है, ऐसा कुछ वेब पोर्टल का नाम है, काफी अच्छा रेपुटेड है, आपको भी मालूम है, चैनल है, काफी बड़ा टीवी चैनल है। तो ऐसे में दोस्तों वहां पर एक बताया गया है कि सई का कोई अलग साथी जो है उसका हाथ थामने वाला है एंड पत्रलेखा और विराट जो है अपनी लाइफ में आगे बढ़ने वाले हैं। अब दोस्तों यहां पर ऐसा होगा तो सीधी सी बात है पूरी तरीके से कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट आ जाएगा एंड कहानी पूरी तरीके से बदल जाएगी, क्योंकि हो ना हो पिछले कुछ एपिसोड में जगताप ने जिस तरीके से सई की मदद की है और पूरी तरीके से उसको मदद कर रहा है, विराट को इंजेक्शन उसने ला के दिया और कहीं ना कहीं पर विराट की हालत में सुधार का एक रीजन जगताप भी बनकर हमारे सामने आया। अब ऐसे में दोस्तों यहां पर जगताप की जो नई छवि है वो लोगों को काफी ज्यादा पसंद आ रही है एंड विराट के अलावा जिस जिसको वो सई का एक के साथ एक फेस देखना चाहते हैं, सई के साथ जिसे कंधे से कंधा मिलाकर आगे बढ़ते हुए देखना चाहते हैं, वो कोई और नहीं बल्कि जगताप का ही किरदार है। अब ऐसे में दोस्तों यहाँ पर जब से वेब पोर्टल पर खबर चली है कि यहाँ पर जगताप या फिर कोई और सई का हाथ थामने वाला है और कोई नया शख्स हमें देखने को मिलेगा, तभी से सारे लोग इसके बारे में सवाल कर रहे हैं कि कितना सच है इस बारे में और कितना झूठ है। तो दोस्तों आप सभी लोगों को मैं पहले से लगातार बताता आया हूं इस बारे में कि यहाँ पर सई की जोड़ी जो है वो सिर्फ और सिर्फ एक ही शख्स के साथ बनने वाली है, चाहे कहानी किसी भी और क्यों ना चल जाए, और वो शख्स कोई और नहीं बल्कि एसीपी विराट चौहान ही है। अब दोस्तों यहाँ पर विराट का किरदार कितना भी डिसअपॉइंटिंग, कितना भी अलग क्यों ना हो सीरियल के अंदर, लेकिन यहाँ पर कहीं ना कहीं सीरियल का लीड एक्टर तो विराट ही है। और यहाँ पर विराट का किरदार जो है हर बार अलग-अलग जैसे हमें देखने को मिलता है। जैसे कि मान लीजिए किसी मिशन को दिखाया जा रहा है तो विराट का किरदार एकदम सुपर से भी ऊपर दिखाया जाता है, बहुत ही शानदार दिखाया जाता है। और वहीं पर अगले मोमेंट पर जो है विराट का किरदार कई बड़ी बेवकूफियां करते हुए भी हमें नजर आ जाता है। तो ऐसे में विराट का किरदार जो है बहुत ही अलग टाइप का है सीरियल के अंदर में ये कहें, और यूनिक हम इसे कह सकते हैं किरदार है उनका, और नील भट्ट इसे बखूबी निभा भी रहे हैं, चाहे उनका रोल कैसा भी क्यों ना हो सीरियल के अंदर। अब ऐसे में दोस्तों यहाँ पर जो सवाल लोगों के मन में आ रहा था उसका तो सीधा जवाब यही है कि यहाँ पर सई की जोड़ी है वो विराट के साथ ही बनने वाली है और पत्रलेखा जो है वो कहानी से आपको अलविदा कहते हुए नजर आएगी। अब दोस्तों यहां पर लोगों के मन में यह भी सवाल है कि अगर पत्रलेखा कहानी से अलविदा कहती है तो विनायक का क्या होगा, क्योंकि सीरियल के अंदर विनायक को एक ऐसा पिलर की तरह सीरियल के मेकर्स यूज कर रहे हैं जो कि विराट और पत्रलेखा को बांधे रखने का काम कर रहा है। क्योंकि यहां पर अगर ज-, विरा-, विनायक नहीं होता तो विराट पत्रलेखा का हाथ छोड़कर सई की ओर जा सकता था, उसके पास एक ऑप्शन था। लेकिन जब तक विराट उनकी लाइफ में है, विनायक उनकी लाइफ में है, तब तक विराट पत्रलेखा को अपने आप से दूर नहीं कर सकता, क्योंकि यहाँ पर अगर वो ऐसा करता है तो विनायक से उसकी मां का साया जो है वो छूट जाएगा। तो ऐसे में दोस्तों आप सभी को बता दूं कि पिछले कुछ एपिसोड में आप विनायक का किरदार देख रहे होंगे, यहाँ पर पूरी तरीके से साफ नजर आता है कि विनायक पत्रलेखा के साथ नहीं बल्कि डॉक्टर आंटी के साथ रहना ज्यादा प्रेफर करता है एंड ज्यादा वो जो है उनके साथ अच्छा महसूस करता है, पॉजिटिव महसूस करता है। और ऐसे में वो पत्रलेखा से डिमांड भी करता है कि मैं डॉक्टर आंटी के घर ही चल जाता हूं। अब विनायक तो छोटा सा बच्चा है, उसे नहीं मालूम है उसके पिता की हालत बहुत खराब है, उन्हें छोड़कर नहीं जाना चाहिए, पर वो डॉक्टर आंटी के साथ जो है ज्यादा कंफर्टेबल फील करता है, उससे सभी के साथ रहना पसंद है, तो वो उनके साथ जाने की जिद करता है। लेकिन विराट भाई साहब यहाँ पर सई का हाथ दबाकर उसे तो परेशान करते ही है और विनायक को भी चिल्लाकर बोल देता है कि विनायक तुम्हें यहीं पर आराम करना है, यहीं पर सोना है। और ऐसे में विनायक वहीं पर रुक जाता है। लेकिन दोस्तों आने वाले एपिसोड के अंदर विनायक जो है विनायक के साथ और पत्रलेखा के साथ नागपुर की ओर रवाना होने वाला है एंड वो यहां पर पहुंचने भी वाला है नागपुर में। और दोस्तों आप सभी लोगों को बता दूं कि यहां पर जल्द ही जो है वो आपको चौहान निवास जाते हुए नजर आएंगे एंड उसके बाद चौहान निवास में आपको सई की एंट्री भी देखने को मिलने वाली है। अब दोस्तों यहां पर सबसे इंटरेस्टिंग ट्रैक हमें यह देखने को मिलने वाला है कि रीजन क्या दिखाया जाता है सई का चौहान निवास में जाने का। बेसिकली दोस्तों जो अपडेट अब तक आ रही है और बताया जा रहा है कि शूटिंग लोकेशन पर जो भी अभी तक व्यू वगैरह देखा गया उसके हिसाब से जो है यहाँ पर विराट को जो है थोड़ी प्रॉब्लम होने वाली है, जो उसकी इंजरी है वो और ज्यादा बढ़ने वाली है एंड इसी कारण से मजबूरन मोहित और पत्रलेखा को जो है सई को फोन करना होगा, उससे रिक्वेस्ट करनी होगी, उससे मिन्नतें करनी होगी कि प्लीज विराट का ध्यान रख लो और कैसे भी कर कर इस भाई को जो है नागपुर की ओर पहुंचा दो। और यहाँ पर सई वैसा करने भी वाली है और वो नागपुर पहुंचाने वाली है। यूं तो कहने के लिए दोस्तों सीरियल के अंदर सई अक्सर कई बार कहती है कि विराट सर के लिए अगर मैं दुनिया के आखिरी डॉक्टर भी क्यों ना हूं, चौहान निवास के लोगों के लिए मैं दुनिया के आखिरी डॉक्टर क्यों ना हूं, वो लोग मुझसे कभी इलाज नहीं कराएंगे। लेकिन उनके पास गिर पड़कर फाइनल ऑप्शन तो सई ही रह जाती है हर बार और सई ही उनका इलाज करती है। अब आप कई बार देख लीजिए, चाहे वो निनाद की बीमारी क्यों ना हो, निनाद का बीपी शुगर क्यों ना हो, यहाँ पर पत्रलेखा की डिलीवरी क्यों ना हो, हर एक चीज के अंदर जो है सई ने कई लोगों की जान जो है चौहान निवास के अंदर बचाई है। उसके बावजूद भी आज तक चौहान निवास के लोग ये बात मानने को तैयार नहीं हुए हैं कि सई एक बहुत ही अच्छे डॉक्टर है और वो किसी का भी इलाज बहुत ही अच्छी तरीके से कर सकती है। यानी कि दोस्तों ये कहें कि आने वाला एपिसोड की कहानी जो है फिर से सई और विराट को मिलाने वाले ट्रैक पर जा रही है और चौहान निवास में कहानी जाते ही एक बड़ा बूम कहानी में आने वाला है एंड वो बहुत इंटरेस्टिंग आप सभी के लिए होगा, क्योंकि मुझे लगता है दोस्तों कि चौहान निवास में कहानी पहुंचने के एक दो सप्ताह बाद ही जो है आपको एक ऐसी बड़ी खुशखबरी सीरियल के अंदर देखने को मिल सकती है जो कि आपके लिए एकदम सीरियल के लिए लाइफ टाइम अचीवमेंट की तरह होने वाली है कि बस ये हो जाए काम तो सब कुछ पॉजिटिव ही पॉजिटिव हो जाएगा सीरियल के अंदर। वो बात है पत्रलेखा को लेकर कि शायद पत्रलेखा में छोड़कर चले जाए, इस मोमेंट की मैं बात कर रहा हूं। तो दोस्तों आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप लोग कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं इस आने वाले एपिसोड के लिए एंड सई के चौहान निवास में पहुंचने के लिए एकदम धमाकेदार एपिसोड के लिए कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। एंड कोई भी सवाल है तो डायरेक्ट instagram पे शेयर कर सकते हैं, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। दोस्तों मैं मिलूंगा आप सभी लोगों से अगले वीडियो में, जब तक के लिए thank you दोस्तों।